स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं NRC को। एक वक्त था जब सीए और NRC को इंट्रोड्यूस किया गया था तो बहुत सारे लोगों ने इसका विरोध किया था। नो सीए, Boycott NRC, इस करके जो प्लेकेट लेकर लोग सड़कों पे उतरे थे, उन्होंने कहा था कि भाई हम अपने कागज नहीं दिखाएंगे, हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं तो हम अपने कागज नहीं दिखाएंगे। या फिर कुछ एक ऐसे प्लेकार्ड थे उन्होंने लिखे थे, जैसे यहाँ पर नो सीए लिखा हुआ है तो वो ऐसे प्लेकार्ड लेके आए थे जिसमें लिखा गया था हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं है। तो यहाँ पर उनको ये समझ नहीं था कि भैया हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं है तो हिंदुस्तान एक धर्मशाला भी नहीं है। तो एक्चुअल में NRC क्या है इसको हम समझेंगे। और यहाँ पर ये चर्चा में क्यों आया, क्योंकि मणिपुर जो है NRC को लागू करने की तैयारी में आ गया है। तो और हमारे देश में कहाँ पर NRC लागू हो गया, इन सब तमाम बातों को वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मणिपुर की विधानसभा ने NRC को लागू करने और राज्य जनसंख्या आयोग की स्थापना करने का संकल्प लिया है। यहाँ पर इन्होंने ये निर्णय क्यों लिया? देखिए, जब मणिपुर के कम से कम 19 शीर्ष आदिवासी जो संगठन है, यानी जो टॉप के 19 आदिवासी जो संगठन है, उन्होंने प्रधानमंत्री को पत्र लिखा और कहा कि वो NRC को लागू करें और साथ ही साथ अन्य सुधारों की भी उन्होंने मांग की। ये मांग क्यों की? क्योंकि जो वहाँ के जो स्थानीय जो निवासी हैं, यानी कि जो मणिपुर के जो इंडिजीनियस पीपल है, वहाँ के जो लोग हैं, उनको गैर स्थानिक निवासियों की बढ़ती संख्या से बचाना है। गैर स्थानीय निवासी, देखिए मणिपुर के साथ में यहाँ पर जो लोग आ रहे हैं वो बांग्लादेश से, साथ ही साथ वो म्यांमार से, साथ ही साथ वो नेपाल से, तो यहाँ पर बहुत संख्या के अंदर जो मणिपुर के अंदर इन देशों के जो लोग आ आकर रुक रहे हैं, तो यहाँ पर जो स्थानीय लोग हैं इनके कल्चर की, इनकी संस्कृति को खतरा आ गया, इनकी पॉपुलेशन को खतरा आ गया, क्योंकि इनकी संख्या बढ़ रही है। तो अभी आपको कुछ आंकड़े मैं आपको दिखाने वाला हूं या फिर कुछ ऐसे तथ्य आपके सामने हैं जिससे ये पता चलता है कि यहाँ के जो लोग हैं वो इस बात से डर रहे हैं कि जो गैर स्थानिक लोग हैं कहीं इनकी जगह ना ले ले। अब यहाँ पर जो NRC है वो है क्या, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, NRC एक रजिस्टर है जो प्रत्येक गांव से, प्रत्येक गांव के जो संबंध में तैयार किया गया, और साथ ही साथ जहां पर इस रजिस्टर में क्या होता है, घरों या जो जोतों को क्रमानुसार दिखाया जाता है और प्रत्येक घर में जो रहने वाले व्यक्तियों की संख्या और उनके नाम का विवरण शामिल होता है। NRC को पहली बार 1951 की जो जनगणना थी उस वक्त तैयार किया गया था। हाल ही में उसमें अभी कोई अपडेट नहीं हुआ है और अभी तक केवल सिर्फ और सिर्फ असम में ही अपडेट किया गया है और सरकार इसको नेशनल लेवल पर अपडेट करने की योजना बना रही है। इसका उद्देश्य क्या है? देखिए, उद्देश्य इसका साफ सा है, आपसे आपका विवरण लिया जाएगा, आपको कहा, कहा जाएगा कि आप भारत के नागरिक हैं तो कृपया करके अपने कागजात दिखा दीजिए। तो आप बस वो अपने कागजात दिखाएंगे, कागजात दिखाएंगे तो आपको वैध नागरिक मान लिया जाएगा, जिससे क्या होगा, जो अवैध नागरिक हैं उनको इस देश, मतलब इस देश से एक तरीके से बाहर तो नहीं, अभी फिलहाल उनकी पहचान की जाएगी कि आप इलीगल हैं, आप इस देश के नागरिक नहीं है। तो यहाँ पर जो लीगल है और इलीगल है उनको सेपरेट करने का एक तरीका है NRC. इसकी जो नोडल एजेंसी है register general and census commissioner India, तो इसकी नोडल एजेंसी हो गई यहाँ पर। अब यहाँ पर मणिपुर में NRC को जो implement करने का जो प्रयास किया जा रहा है वो क्यों किया जा रहा है, इसको जान लेते हैं। मणिपुर विधानसभा ने कुछ आंकड़े प्रस्तुत किए, उसमें बात बोली गई कि मणिपुर की जनसंख्या में 1971 से लेकर 2011 तक बहुत ज्यादा मात्रा में वृद्धि हुई है। जो अब ये जो वृद्धि हुई है एक्चुअल में जो यहाँ के जो स्थानीय निवासी हैं, जो इंडिजीनियस पीपल हैं, वो नहीं है, बल्कि जो गैर भारतीय, विशेष रूप से जो म्यांमार के जो नागरिक हैं, जिनमें मुख्य से कौन से कुकी चिन समुदाय के जो लोग हैं, उनकी संख्या में ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। कुकी चिन समूह, समूह के अलावा NRC समर्थकों ने कहा बांग्लादेशियों, म्यांमार के जो मुसलमान हैं उनकी पहचान भी की और जीआरबीएम के जो निर्वाचन क्षेत्र पर इन्होंने कब्जा कर लिया, यानी इतनी ज्यादा जनसंख्या हो गई है कि जो यहाँ पर जीरीबाम, जीरीबाम का जो एक निर्वाचन क्षेत्र है वहां पर ये अपना कब्जा करके बैठे हैं और घाटी के जो अन्य इलाकों में फैले हुए हैं। साथ ही साथ इसके अलावा जो नेपाली हैं जिसमें गोरखा आते हैं उनकी भी संख्या में काफी ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। तो यहाँ पर जो इंडिजीनियस, जो स्थानीय जो नागरिक है, उनको अपनी संख्या को लेकर, अपनी पॉप-, अपनी कल्चर को लेकर, अपनी संस्कृति को लेकर एक तरीके से डर है कि हमारी संस्कृति खत्म ना हो जाए। तो यहाँ पर NRC को लेकर ये इसलिए लेके आना चाहते हैं। इसके अलावा जो भी पूर्वोत्तर राज्य हैं, जो भी नॉर्थ ईस्ट स्टेट हैं, जो यहाँ पर आप देखेंगे जो बाहरी, जो विदेशी, जो विदेशी संस्कृतियों, इनसे जो भी इनको खतरा महसूस होता है तो एक तरीके से बौखला जाते हैं। बौखला यानी कि इनको ऑब्वियसली अपनी संस्कृति, अपनी, अपने जो कल्चर से बहुत ज़्यादा लगाव है, बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं। ये चाहते हैं, ये नहीं चाहते कि भी कोई दूसरी कम्युनिटी का या फिर दूसरी समुदाय का जो लोग इनके पास आकर आए और इनके कल्चर में बेद, अ, कोई भी गड़बड़ करे या फिर उसके अंदर कोई भी उनको रोकने का प्रयत्न करे, तो ये ऐसा नहीं चाहते। हालांकि जो मणिपुर है उसमें तीन प्रमुख जातियों की समूह की आबादी वाला एक राज्य है, और ये कौन-कौन सी हैं? इसमें गैर आदिवासी मैतेई और आदिवासी नगा और कुकी जोमी समूह है। इन तीनों समूह में ऑब्वियसली काफी टाइम से एक संघर्ष हमें देखने को मिला है, लेकिन NRC के मुद्दे की बात करें तो मैती और नगाओं को एक साथ ही लिया जाता है। उनका कहना है कि NRC आवश्यक है क्योंकि देखिए 2021 में सैन्य का तख्ता पलट हुआ था पड़ोसी राज्य, पड़ोसी देश म्यांमार के अंदर, जहां पर राजनीतिक संकट के कारण एक 398 किलोमीटर की सीमा साझा करता है हमारा देश मणिपुर के साथ। तो सैकड़ों जो लोग हैं भारत की तरफ आने के लिए मजबूर हो गए हैं, जिससे यहाँ पर खतरा बढ़ रहा है यहाँ के जो इंडिजीनियस पीपल हैं उनके लिए। जो लोग वहां से जो पलायन करके या पलायन कर रहे हैं उनमें से अधिकांश कुकी चिन समुदाय से संबंधित हैं। अब ये कुकी चिन समुदाय इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? देखिए, जो मणिपुर में कुकी जोमी लोगों के साथ साथ मिजोरम में मिजो से एक तरीके से इनका संबंध देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये इनमें आके घुल मिल जाएंगे, जो यहाँ के जो स्थानीय नाफी, जो निवासी हैं उनके लिए खतरा हो जाएगा।
अब मणिपुर में NRC को लागू करने के अलावा और क्या सुरक्षा कदम उठाए गए? दिसंबर 2019 में अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड के बाद मणिपुर चौथा ऐसा राज्य बना था जिसमें इनर लाइन परमिट सिस्टम जो है वो लागू किया गया था। इनर लाइन परमिट सिस्टम क्या होता है? देखिए, Bengal eastern frontier regulation act 1973 के तहत इनर लाइन परमिट सिस्टम जो है वो एक तरीके से आधिकारिक यात्रा दस्तावेज है। यानी कि अगर आपको मणिपुर में या फिर यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड में अगर जाना है तो आपको एक इनर लाइन परमिट लेना पड़ेगा, जिससे आप तभी इन राज्यों के अंदर एंट्री कर पाएंगे। अब ये एक कुछ टाइम लिमिट के अकॉर्डिंग दिया जाता है। अब ये क्यों दिया जाता है? क्योंकि भारत में कुछ एक ऐसे क्षेत्र हैं जिनको संरक्षित प्रतिबंधित क्षेत्र हैं, जो वहां के जो नागरिक हैं, यहाँ के जो रहने वाले जो लोग, वो नहीं चाहते कि दूसरे जो राज, दूसरे राज्यों या फिर दूसरे देश के लोग आकर यहाँ पर आके बसे। तो इनको अपनी भूमि या फिर इनको अपना कल्चर बचाने के लिए गवर्नमेंट ने ऐसा काम कर रखा है। बांग्लादेश जो एक तरीके से पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, म्यांमार, नेपाल अप्रवासियों की घुसपैठ को चिन्हित करते हुए संगठनों द्वारा मणिपुर के लिए एक पास या परमिट प्रणाली शामिल की गई थी, जिसको बाद में फिलहाल 1950 में इसको समाप्त कर दिया गया था, लेकिन अभी फिर से इसको चालू कर दिया गया है। जून 2021 में मणिपुर सरकार ने आईएलपी यानी इनर लाइन परमिट के उद्देश्य के लिए मूल निवासियों की पहचान हेतु आधार वर्ष 1961 को मंजूरी दी। इसका मतलब ये हुआ कि भैया आपको इनर लाइन परमिट चाहिए, एक तो हो गए आप कि भैया जिसको इनर लाइन आईएलपी चाहिए, और एक जिसको चाहिए और एक जिसको नहीं चाहिए। अब जिसको नहीं चाहिए उसके लिए कोई टाइम लिमिट तो होगा कि भैया अब आप इस राज्य के इस टाइम पीरियड से रहते आ रहे हैं तो आपको इनर लाइन परमिट की जरूरत नहीं है, आप सीधा ही इस राज्य के अंदर आप रह सकते हैं। तो वो जो टाइम लिमिट है 1961 है कि भैया आप 1961 से ही मणिपुर में रहते आ रहे हैं तो आपको इनर लाइन परमिट की जरूरत नहीं है। अगर आप नहीं रहते आ रहे हैं, दूसरा कोई नागरिक है, मतलब कि दूसरे राज्य का जो नागरिक है वो यहाँ पर आके कुछ टाइम के लिए रहना चाह रहा है या फिर घूमने के लिए आ रहा है, तो उसको इनर लाइन परमिट लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये एक कट ऑफ लिखी गई थी 1961, लेकिन बहुत सारे जो लोग हैं वो इससे खुश नहीं थे। उन्होंने कहा था कि आप 1951 को एक तरीके से कट ऑफ मान लीजिए। 2021 में एमएचए यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने म्यांमार से भारत में जो अवैध घुसपैठ को रोकने के लिए नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश की सीमा पर बीजीएफ यानी कि असम राइफल की तैनाती की थी। इसी तरह के जो निर्देश हैं अगस्त 2017 में, फरवरी 2018 में भी दिए गए थे। अब पूर्वोत्तर राज्य में NRC की स्थिति क्या है इसको हम जान लेते हैं। देखिए, असम इस क्षेत्र का एक एकमात्र ऐसा राज्य यानी नॉर्थ ईस्ट में इकलौता एक ऐसा राज्य है जिसने NRC को लागू कर दिया और जो कट ऑफ जो डेट है वो 1971 रखी है। जून 2019 में नागालैंड ने भी एक तरीके का NRC ही लागू किया है जिसको कहा नागालैंड के स्थानीय निवासियों का register, register of indigenous inhabitant of Nagaland R I I N, एक नामक की एक समान, मतलब कि एक तरीके से कहेंगे कि NRC के तरीके का ही है, जिसमें क्या होगा, वही जो गैर स्वदेशी हैं नागाओं से स्वदेशी नागाओं की पहचान की जाएगी। वही यहाँ पर जो नागालैंड के रहने वाले जो लोग हैं, जो वहाँ के जो इंडिजीनियस पीपल हैं और जो अलग जो राज्य के जो इंडिजीनियस जो पीपल हैं उनको अलग कर दिया जाएगा, जिससे वहाँ के स्थानीय लोगों की पहचान हो सकेगी। तो ये सब चीज़ें जो एक तरीके से NRC जैसी ही हैं। उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जैसे मणिपुर जो है अपने राज्य के अंदर, मणिपुर राज्य जो है यहाँ पर अपने यहाँ पर NRC लागू करने के लिए तैयारी में और पूरे देश के अंदर NRC लागू करने के लिए सरकार जो है वो अपडेट करने की तैयारी में भी है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने इसका विरोध भी किया था। क्या देखते हैं आने वाले टाइम में ये सब चीज़ें कैसे हो पाती हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये बातें समझ में आ रही होंगी, ये वीडियो समझ में आ रही होगी। वीडियो समझ में आई तो बेशक वीडियो को लाइक करें, जिससे मुझे पता चलेगा आप लोगों को अच्छे से समझ में आया है। और शेयर कर सकते हैं वीडियो को अपने दोस्तों, अपने परिवारजनों के साथ। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.